अस्सलामुअलैकुम प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुश खुर्रम होंगे और अपने अच्छे अच्छे से कामों में बिज़ी होंगे। Alhamd home vlog में आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं cleaning कर रही हूँ अपने घर के आईनों की, यानी शीशे हों, मिरर हों, आईने हों, और इन पर मैं पहले भी बहुत बार cleaning शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन आज मैं जी इनकी cleaning करूँगी टूथपेस्ट के साथ। बहुत सारी cleaning के लिए टूथपेस्ट एक बहुत बड़ा एजेंट माना जाता है। तो जी हम इसे ऐसे मिरर पर जो कि बहुत ज़्यादा गंदे हों, दागदार हों, धब्बे लगे हुए हों, स्क्रैच पड़े हुए हों, उनको clean करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। टूथपेस्ट को अच्छी तरह से फैला लेना है ब्रश के साथ या किसी भी चीज़ के साथ। उसके बाद जी हम इसे किसी सूती कपड़े के साथ आहिस्ता आहिस्ता रब करना स्टार्ट कर देंगे। टूथपेस्ट को फैलाने के लिए, रब करने के लिए हम न्यूज़पेपर भी ले सकते हैं और न्यूज़पेपर वैसे भी शीशे की cleaning करने के लिए बहुत ही अहम किरदार अदा करता है। उसके बाद ये हमने लेना है सिरका। सिरके को हम स्प्रे के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इस तरह से टिश्यू पर लगा कर और इसे मिरर के ऊपर अप्लाई करेंगे और इसकी cleaning करते चले जाएंगे और यहाँ से इस टूथपेस्ट को उठाते ही चले जाएंगे। और आपके सामने देखिए किस तरह से शीशा जो है वो किस तरह से चमक रहा है और बहुत ही अच्छी cleaning देता है। इसके बाद जी दूसरे नंबर पर जो काम आएगा टूथपेस्ट, वो ये होगा कि अगर कोई फूड कलर हमारे हाथों, नेल्स वगैरह पर लग जाए तो हमने इसे नेल्स पर लगाकर और ब्रश के साथ इस तरह से clean करना स्टार्ट कर देना है। और जैसे ही हम टूथपेस्ट लगाएंगे और नेल्स को ब्रश के साथ या किसी भी स्क्रबर के साथ साफ़ करना शुरू करेंगे, वहाँ से कलर फ़ौरन गायब हो जाएगा। तीसरे नंबर पर मैं अपने ही kitchen की बात करूंगी कि kitchen में से जो हमारे मग वगैरह होते हैं, सेरामिक के जो बर्तन होते हैं, उनकी cleaning में टूथपेस्ट बहुत अहम किरदार अदा करता है। तो मग के जो हैंडल होते हैं, ये आपने देखा होगा कि अक्सर ये येलो हो जाते हैं, पानी के दाग धब्बे यहाँ मजबूत हो जाते हैं, पक्के हो जाते हैं, तो टूथपेस्ट इनको बहुत आसानी से गायब कर देता है और बिल्कुल इन्हें न्यू जैसा बना देता है। Kitchen के काम वगैरह करने के बाद जी मैं आ गई हूँ अब अपने गार्डन की तरफ। तो यहाँ भी आज cleaning ही हो रही है। बच्चा आया हुआ है जो कि गार्डन में से ग्रास को साफ़ कर रहा है। ग्रास बड़ी हो गई थी, उसकी आज कटाई हुई है और साथ में कर्टन वाइन की भी आज कटिंग हुई है। समर में कर्टन वाइन बहुत तेज़ी से बढ़ती है, तो पहले इसने ग्रास को यहाँ से clean किया। ये देखिए ग्रास बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई थी। मेरा गार्डन बहुत ज़्यादा बड़ा तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर ग्रास बहुत तेज़ी से उगती है क्योंकि डायरेक्ट यहाँ पर धूप पड़ती है। देखिए आपके सामने धूप आई हुई है और आज मैंने बहुत अच्छे तरीके से कर्टन वाइन की भी कटिंग करवाई है। और पर्दा बेल बहुत तेज़ी से बढ़ती है ख़ास तौर पर समर्स में, और अगर ये ज़मीन तक पहुंच जाए तो इसको ज़रा कुछ ऊंचा ही रखना होता है क्योंकि ज़मीन तक पहुंचे तो बहुत ज़्यादा घनी ज़मीन पर पड़ी हुई नज़र आएगी। तो मैंने एक फुट इसे ज़मीन से ऊंचा ही रखवाया हुआ है, ये देखिए आपके सामने है। तो बहुत ही प्यारी भी लगती है, लेकिन बहुत तेज़ी से भी बढ़ती है, बहुत ज़्यादा ग्रीनरी भी दिखाती है, बहुत ज़्यादा खूबसूरती होती है इससे। हमारे गार्डन में चारों तरफ दीवारों पर लगी हुई हो तो ऐसे लगता है जैसे पर्दे लहरा रहे हों।
गार्डन के ज़रूरी ज़रूरी काम करवाने के बाद जी मैं वापस आ गई अपने kitchen में। मोहसिन ज़रा देर से उठता है और उसके आज जाने का दिन है, उसने वापस अपनी ड्यूटी पर जाना है, तो उसके लिए ब्रेकफास्ट बनाने लग गई। तो उसने मुझे बोला था, रात ही बोल दिया था कि जब मैं उठूँ तो मेरे लिए आपने सिर्फ़ और सिर्फ सैंडविच बनाने हैं। और वैसे भी मोहसिन को ब्रेकफास्ट में सैंडविच बहुत पसंद है। घर के बाकी अफराद ब्रेकफास्ट कर चुके थे और उन्होंने जी पराठे वगैरह खाए, और लेकिन मोहसिन के लिए मैंने सैंडविच बनाए। दिल भी बहुत उदास उदास है क्योंकि जिस दिन बच्चे आएँ उस दिन बहुत ज़्यादा खुशी हो रही होती है, जिस दिन उन्होंने जाना हो उस दिन बहुत ही ज़्यादा गमगीन सी मैं बन जाती हूँ। यानी मेरे चेहरे से ही पता चल रहा होता है कि मैं आज बहुत दुखी दुखी सी लग रही हूँ, बहुत ही यानी उदास सी लग रही हूँ। तो बहरहाल बच्चों ने जाना होता है जी वापस, और यूशे जो है वो मोहसिन की टांगों के साथ चिपक रहा था कि मुझे उठाएं मुझे उठाएं, और वो उसके पीछे पीछे भाग रहा था कि आप कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि मोहसिन ने बैग जब अपने पीछे हैंग किया तो उसे अंदाज़ा हो गया कि ये कहीं अब जा रहे हैं। बहरहाल उसने यूशे को उठाया और प्यार किया, और यूशे बिल्कुल भी नहीं चाह रहा था कि ये मुझे छोड़ें और कहीं जाएं। बहरहाल जी मोहसिन ने तैयारी पकड़ी और मोहसिन अब वापस अपने सफ़र की तरफ रवाना हो गया। अल्लाह ताला खैर आफ़ियत से इनको अपने मंजिल तक पहुंचाए और बच्चे इसी तरह से आते और जाते रहें और अपने माँ बाप की आंखों का तारा बने रहें, अपने माँ बाप की आंखों की ठंडक बने रहें। यहाँ पर आकर जी मैंने मोहसिन को गुड बाय कहा और मोहसिन ने जाते हुए हाथ मिलाया और मुझसे गले मिला, और उसकी भी आंखों में थोड़े बहुत आंसू होते हैं और मेरा तो हाल आप पूछे ही ना कि क्या होता है। और उसके बाद जी मैं आगे वापस अपने घर के अंदर, और मैं मोहसिन को जाते हुए दूर तक देखती रहती हूँ जब वापस जाता है। तो उसके बाद मैंने आकर अपने kitchen में दोबारा से काम संभाला और जी शाम के खाने की तैयारी की। आज शाम के खाने में मैं बना रही हूँ चिकन जलफ्रेज़ी। तो इसके लिए मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है और उसमें एक एक स्पून यानी टेबल स्पून जिसे कहा जाता है वो मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट ले लिया है। और जो मेरे पास चिकन है वो बोनलेस है और वो तकरीबन हाफ़ के जी से थोड़ी सी ज़्यादा है। चिकन को लहसुन अदरक पेस्ट के साथ बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना, बस हल्का सा इसका कलर चेंज करना है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे गलने के लिए छोड़ देना है। तो चिकन को बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई करने से और उसकी बोटी में से जूस ख़त्म हो जाता है। और इधर देखिए जी ये घी बन रहा है और घी पर भी कई बार मुझे कमेंट आया जी हमें तफसील से बताएं, जबकि मैं घी की रेसिपी कई बार शेयर कर चुकी हूँ। तो बहरहाल जी मैं यहाँ भी थोड़ा बहुत बता दूँगी कि हमारे पास जितनी भी बालाई इकट्ठी हुई होती है, यानी कि क्रीम जो कि रोज़ाना मिल्क आता है उसके ऊपर जो बालाई बालाई आ जाती है, मलाई आ जाती है, उसको उतार उतार के जमा करते रहते हैं। और जैसे ही वो बहुत ज़्यादा हो जाए तो उसे हमने जी एक रात पहले ही निकाल लेना होता है और निकालने के बाद हमने इसे मेल्ट होने के लिए छोड़ देना होता है। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा जाग लगा देंगे। जाग लगाने के बाद हमने इसे थोड़ा सा रिड़क लेना होता है। रिड़क लेने के बाद हमने इसको डायरेक्ट चूल्हे पर रख देना होता है और जी इसे पकने के लिए छोड़ देना होता है। तो ये बाकी जो बात है ये मैं आपके साथ एंड में शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर जी मैं बना रही हूँ चिकन जलफ्रेज़ी के लिए एग, और ये ज़रूरी होता है। और जी इसमें मैंने सिर्फ थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च शामिल की है और जी इसे बस ज़्यादा देर नहीं पकाना, बहुत ज़्यादा इसे काला या ब्लैक ब्लैक नहीं करना, इसका रंग डार्क नहीं करना। ऑमलेट को हमने ज़रा नरम और मुलायम जैसा इसके फ्लफ़ी फ्लफ़ी सा रखना है, यानी इसे ज़्यादा खुश्क भी नहीं होने देना। तो ये देखिए आपके सामने है और बहुत ज़्यादा तेज़ आंच नहीं है, धीमी आंच पर ऑमलेट बन रहा है। ये देखें जी, ये देखें ये कितना प्यारा सा इसका कलर हो गया और बहुत ही फ्लफ़ी फ्लफ़ी सा हो गया है। और इसका फ्लेम भी मैंने बहुत लाइट सा कर दिया है क्योंकि मुझे अभी ये दरमियान में से कुछ गीला गीला सा लग रहा है। उसके बाद ही मैंने इसमें कुछ मसाले डालने शुरू कर दिए हैं। हाफ़ स्पून इसमें मैंने लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ स्पून इसमें नमक डाला है और हाफ़ स्पून इसमें मैंने धनिया पाउडर डाला है और इसमें वन फोर्थ टी स्पून जो है वो मैंने काली मिर्च डाल दी है। और ये क्योंकि जलफ्रेज़ी है और जलफ्रेज़ी में कुछ ज़्यादा स्पाइसेस, ज़्यादा मिर्चें नहीं होती और इसके लिए जो वेजिटेबल्स हैं वो मैंने इस तरह से क्यूब्स की शेप में काट के रखी हुई हैं और क्यूब्स की शेप में भी अच्छी लगती हैं और अगर हम इन्हें दूसरे अंदाज से काटें तो तब भी अच्छी लगती हैं। तो अब जी इसमें हमने ये सारे मसाला जात शामिल कर देने हैं, मसाला जात सॉरी शामिल किए हुए हैं। अब ये वेजिटेबल्स इसमें चल जाएंगी और इसमें जी टू टेबल स्पून इसमें सिरका जाएगा, वाइट विनेगर, और टू टेबल स्पून इसमें जाएगा जी सोया सॉस और इसमें हमने दो table spoon tomato tomato puree डाल देनी है, यानी हमारे पास अगर टमाटर का ग्रेवी बनी हुई है तो वो भी डाल सकते हैं। और इसके अलावा जी इसमें हमने भर के वन टेबल स्पून जो है वो केचप भी डाल देना है। केचप अगर प्लेन वाला हो तो ज़्यादा अच्छा है, इससे ज़रा खट्टा मीठा सा इसमें कुछ फ्लेवर सा बन जाता है। मेरे पास चिल्ली गार्लिक सॉस था और मैंने यही वाला केचप इसमें डाला है। बहरहाल अगर हमारे पास केचप ना हो तो हम इसकी जगह शुगर भी डाल सकते हैं वन टेबल स्पून। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। आंच जो है वो हमने बहुत धीमी नहीं रखनी, मीडियम फ्लेम पर ये काम होगा। अगर आंच धीमी रखेंगे तो हमारी जो वेजिटेबल्स हैं उनकी शक्ल तब्दील हो जाएगी, वो ख़राब हो जाएगी। और साथ में जी हमने ये जो हमारा आमलेट बना हुआ है इसको भी काट के इसी में शामिल कर देना है और साथ में चम्मच चलाते हुए इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। के खाने के लिए चिकन जलफ्रेजी की डिश पक के तैयार हो गई है। ये जी कैमरे की नज़र में आपको ऐसी लग रही होगी, इसका कलर बहुत ही खूबसूरत है और वाकई में ये बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही आसानी से बनती है। तो ये है जी घी, घी को हमने छान लेना था। जब मलाई को मलाई को रिड़क के हमने गर्म होने के लिए छोड़ दिया था तो उसे छान लिया था। छानने के बाद उसे इस तरह से हमने दोबारा पकने के लिए छोड़ दिया था और अच्छी तरह पकने के बाद उसे छान लिया। तो ये थी जी मेरी आज की बहुत ही यूज़फुल सी वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए, लाइक्स दीजिए, कमेंट्स कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।